नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीची दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी के लिए बेहद ही महतोपून जानकारी लेकर के जिहां आप सभी हमारे ही चैनल पर आम के फायदों के बारे में तो सुने ही होंगे लेकिन आज हम आप सभी के लिए लेकर के आए हैं आम के पत्वों के फायदे, जहां, बिल्कुल शही सुने आपने, आम के पत्टे के भी इतने फायदे होते हैं, इतने गुन होते हैं, कि अगर आज जानते हैं इस वेखों को सुनकर के, तो ज़रूर इस्तेमाल करेंगे, फलों का राजा कहलाने वाला आम, ज्यादा तर हर किसी की फे जाता है इसके पीछे कई सेहत संबंधी फायदे चिपे होते हैं इसमें कुछ ऐसे और शद्य गुन पाये जाते हैं जिससे कई स्वास्थे से जुड़ी होई समस्याओं को जूमंतर किया जा सकता है अब आपको बता दें कि सिर्फ आम में ही सारे गुन नहीं चिपे हैं बलकि आम के पत्ते सेहत के लिए वरदान होते हैं वैसे तो आम के पत्तों का इस्तेमाल पूजा पाठ में होता है इसके अलावा इसका अर्क अस्थमा और डाइबिटीज के मरीजों के लिए फायदे मंद माना जाता है आम के पत्तों में भरपूर मात्रा में मैगनिफेरीन, गैल मंद बनाते हैं चलिए जानते हैं इसका इस्तेमाल करने से आपको क्या-क्या फाइदे हो सकते हैं और इसके बाद आपको बताएंगे कि आप इसका किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं अस्थमा और डाइबिटीज के मरीजों को देता है आराम आराम अगर आपको श्वास कोई भी परेशानी है तो आम के पत्ते इसमें मददगार साबित हो सकते हैं इसके अलावा ये डाइबिटीज से पीडित लोगों के लिए भी फायदे मंद होते हैं दरसल आम के पत्तों में एंटी बैक्टिरियल गुन पाये जाते हैं जो ब्लड शूगर के अस्तर को नियंतर रखता है इसके साथ ही इसके अर्क इंसूलीन उतपाद और ग्लूकोज का प्रसार ब्लड शूगर का लेवल घटाता है। किडिनी और लिवर को रखे फीट जब बलड शूगर का स्तर बिगड़ता है तब सीधा असर व्यक्ति की पकटी की केडिनी और लिवर पर पड़ता है इसके लिए आप आम का सेवन भी कर सकते हैं साथ ही इसकी पत्तियां भी पत्थरी की परेशानी को खत्म करने और किड्नी को सेहत मंद रखने में सहायता करती है इंफेक्शन से करे आपका बचाव आम के पत्तों में मौजूद एंटी बैक्टिरियल गून पेट से जुड़ी हर परेशानी का निवारक है अगर किसी व्यक्ति को ट्यूमर जैसी खतरनाक परेशानी है तो ये इस समस्या में भी फाइदे मंद होता है कोलेश्टरोल को कम करता है आम के साथ साथ उसके पत्तों में भी फाइवर और विटामिन सी पाया जाता है जो कि आपके कोलेश्टरोल लेवल को घटाने में मदद करता है इससे आपकी आर्ट्रीज मजबूत और स्वस्त रहती हैं अब हम जानते हैं कि इसका इस्तेमाल कैसे करें आम के पत्तों का इस्तेमाल करने के लिए पहले पत्तों के छोटे छोटे हिस्से कर लें इसके बाद इन्हें अच्छे तरीके से धोकर अच्छे से चबा कर खा सकते हैं आप पत्तों को चबाने के अलावा आप इसका रस भी नि के पत्तों का पाउडर भी बना सकते हैं इसे आम के पत्तों को सुखा कर बना सकते हैं आप फिर इस पाउडर को रोज सुबह एक गलास पानी में मिलाकर पीजिये आपको लाव होगा तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि आम के अलावा आम का पत्ता जो होता है वो आपके धन्यवाद नमस्कार दोस्तों